जाएं दोस्तों स्वागत आप सभी का इस वीडियो में आई ये इस वीडियो में हम डिसकस करते हैं लखनोग उनिवस्टी के बीएट फर्स सेमस्टर का फर्स सब्जेक्ट तो दोस्तों इसमें आपके थर्डी यूलिट में तीन टॉपिक मैंने आको बताया है तोस्तों आपका कलचर यानिकी संस्कृती संस्कृती और समाज सास्त इन दोनों से मिलाके दो सवाल जरूर आते हैं हमने और समाज सास्त और समाजी करण का वीडियो देख रखा है यहाँ पर हम बात करेंगे दोश्तों संस्कृति से सब्मनित जो आप से स्वाल पूछे जाते हैं असान से सब्दों में आपको कैसे लिखना है संस्कृति क्या होती है मतलब संस्कृति कल्चर किसे कहते हैं पता तो है हमें जैसे मैं एक एक ग्जामपल देता हूँ Indian women's का कल्चर है कि साढी पहनना यह हमारे कल्चर है एक ट्रेडिशन से एक संस्कृति जैसे की Muslim traditions है मुस्लिम कल्चर है कि नकाब पहनना फूड में भी हमारे कल्चर होते हैं हमारे फेस्टिबल की कल्चर होते हैं तो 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 आईए वन बाई वन देखेंगे बहुत लंबी वीडियो नहीं होगी शॉर्ट वीडियो में हम समझने की कुछिस करेंगे एक सवाल आपको संस्कृति से देखने को जरूर नहीं मिलेगा ये वीडियो आपके लिए साहिक होगा आपकी एक्जाम पॉइंट ऑफ्यू से पहले बात करते हैं संस्कृति का र पहते है किसे कहते हैं कल्जर किसे कहते हैं समानी अर्थों में दोस्तों संस्कृति सब्द का परियोग सूस्सकृत यानि कि संसकार के साथ के लिए किया जाता है संस्कृति का मतलब सूस्सकृति आपके संसकार आपके साथ रहे संस्कृति संस्कृत भासा के सब संसकार से बना है जिसका अर्थ होता है कुछ तत्तों की पूर्थी करना अत्वा उन्हें संपन करना इस पकार संस्कृतिक अर्थ हुआ विविन संस्कारों द्वारा सामुईक जीवन की उद्धिस की पूर्थी करना संसकार विविन संसकारों द्वारा सामुहिक जीवन की पूर्थी करना इसका साब्दी करत हुआ कि इसका संसकृति का संसकृति के बारे में अगर आपको लिखना हो तो आप लिखी का संसकृति के संसकार सब्द से वना है अर्थात संस्कार के साथ आपको जीवन जीना है संस्कार के साथ आपको जीवन यहाँ पर व्यापन करना है तो यहाँ पर संस्कृति का मतलब बहुत उसको विभीन संस्कारों के दवारा सामुहिक जीवन के उदेशों के पोर्थी करना यह हमारी संस्कृति का अर्थ हो गया अब आईए संस्कृति की कुछ परिभासा है देख लेते रोसक क्याने साथ संस्कृति की परिभासा क्या होगी संस्कृति की साधार और परिभासा इस प्रकार से दी जा सकती है कि किसी विशय समय और अस्थान में निवास करने वाले विशयस व्यक्तियों के जीवन वयतीत करने की सामुई की विधित। से भी और अभी हिंदुस्तान में यह विशेषता है कि मैलाय साड़ी पहती है तो यह हमारी क्या हो इसी तरह अगर आप किसी धर्म विशेषत की बात करें तो उसके सामुहिक लोगों की जीवन यापर करने की जीवन जहली होती है उसे हम संस्कृति मांते हैं या संस्कृति कह जिसमें ज्यान, विश्वास, कला, नहतिकता, नियम, रिवाज, और समाज के सदास्यों के रूप में मनुश्य सो दोबारा अर्जित की जाने कुछ सामिल होते हैं तो हम जब इसको अपनी आदत में सामिल अनुसार संस्कृति में कोई भी बात आ सकती है जिसे एक पीडि से दूसरे में हस्तनाथेत किया जा सकता है किसी मिराश्ट की संस्कृति उसके समाजिक विरासत होती है किसी विराष्ट की संस्कृति उसके समाजिक विराषवत होती है यह हमारे सदर लैंड एम वुड वर्ड के अनुसार यह कहा गया तो इस तरीके से तीन भरी भासाएं आपको दी गई हैं असान से सब्दों में दी गई हैं आप इसको लिख लेजिए आप और बहतर समझ सकते हैं अगर ही सब्सक्र lavat aşलिं कि विख सिंगेशनु परणा पर. सन्युक्त परिवार पता है मुझे रखता है कि हमारे संस्क्रिटी के सब्सक्राइब खुबसूरत चीज है कि हम अभी भी क्या है दोस्तो जॉइन फैमिली को बिलीव करते है तो सन्युक्त परिवार पता है विभिंता में एक था है दोस्तो यह हमारी खुबसूरती है आती थी की सेवा आती थी देव भावब यह हमारी भारत की संस्कृति है दोस्तो सांती एवं अहिंसा का सिधान पहले वार नहीं करेंगे पहले छेड़ेंगे नहीं लेकिन जो छेड़ेगा उसे छोड़ेंगे नहीं तो यह हमारी के वैज сх कि हमारी सिक्षा और संस्क्रिति कैसी ती आपको कैसे पता चला सिक्षा के दौरा तो सिक्षा एक प्रमुख कारण है प्रमुख माध्यम है जो आपके संस्कृति को आपको बताता है और पिछली संस्कृति को अब तक पहुचाता है और आपके संस्कृति को आगे पहुचाएगा मतलब सिक्षा क्या है एक प्रमुख माध्यम है प्रमुख स संस्कृत अर पर्ते शमाच अपनी संस्कृति का नुरूहत ही सिक्छा करता हम संस्कृति करैं साथ करती है देखिए ज you can कि जो education system है वो अफगानिस्तान या तालिवान की education system से अलग होगी क्यों वहाँ अपने संस्कृति करुमसा सिक्षा का स्वरूप डानाते हैं हम अपने संस्कृति करुमसा सिक्षा का स्वरूप बनाते हैं आप यूरोप में चले जाएं, वहां का सिक्षा का स्वरूप अलग होगा एक यू समझज जी क्लास रूप में बैठना जैसे बच्चे कैसे क्लास रूप में बैठेंगे inclusive education, girls और boys एक साथ बैठेंगी नहीं बैठेंगे कितने understanding से बैठेंगे कितने मिच हो सकता है जिसे हमारे इंडिया में क्या है girls और boys के लिए same classroom है लड़कियां एक side पे बैठती है या फिर कुछ bench पे बैठती है दूसरे bench पे लड़के बैठते है अगर मैं भी जैसे Taliban में आई expect की अभी एक photo जुवारे लोगी थी जहाँ पे बीच में परदा लग गया था लड़के और लड़कियों की बीच में यूरोप में चले जाएए तो बचपन में भी दोनों एक साथ बैठ सकते हैं इतरा मतलब freedom है तो जिस हिसाफ से आपकी संस्कृति है उस हिसाफ से आपका सिक्षा का स्वरूप होगा अब सिक्षा और संस्कृति में किस पकार सहायक है इन बी दोस हम समझेंगे पहला दोस्तों संस्कृति के हसनांतर में सहायता करती है सिक्षा जो है वो संस्कृति के हसनांतर में सहायता करती है वेक्ति समाज के सदस्य गुरूब में संस्कृति को सीखता है और उसे अगली पिडी को अस्तनातिल करता है इस कारे में सिक्षा संस्कृति की अपूर्ण सहायता करती है कोई और इस प्रकार से नहीं कर सकता है यह सत है कि वक्ति प्रमुख रूप से संस्कृति के अनिक बातों को सीखता है पर यह भी सत है कि उनके बातों की सिक्षा अध्यापक के द्वारा ही दी जाती है वस्तु तो अध्यापक के द्वारा ही सिक्षा को संस्कृति को अस्तनातिर करने का कारे सौपा गया है मतलब आपके संस्कृति बढ़ाने का कारे किसका है वाई सिक्षा का ही है दूसरा दोस्तो वक्तित्यू के विकास में सहयोग तो आपके सच्छा क्या करती है वक्तित्यू के विकास में सहयोग सहाइक। सन्सक्रिटी के इतिहास की विशुद्धफार है। जिनमें उस जाती के लंबे समय के अधुम्मंगे कन नीचोड होता है, अतक किसी जाती का अपनी संस्क्रीती से संबंध विछेद होना, उसके लिए विनासकारी सित्ध होता है, हमारे जो इतियास है, हमारे हिस्ट्री है, उससे हम अलग नहीं हो सकते है, और इसकी सहायता कौन करता है दोस्तों सिक्षा करता है हमें अपनी संस्कृति से निरंतर जोड़े रखता है ये कुछ पॉइंट है दोस्तों कि सिक्षा में संस्कृति किस प्रकार से जुड़ा हुआ है किस प्रकार से सहायता करता है राइट चली तो बस एक छोटी से वीडि करने की कला क्या यह संस्कृति कर लाती है इसकी जलिए तो इस बीडियो में फिलाल इतना है तो इस फिला इस वीडियो में बहुत खुशी होगी आपका कमेंट पढ़के अब पर कुछों ना भूलें इस वीडियो में फिला लितना हैं दूस्तों पढ़ते रही है आगे बढ़ते रही है मेरी दूआया आपके साथ है तुड़े रिया चैनल से चाहीं जावारा है